अस्पताल में इस्तमाल होने वाले वेंटिलेटर मशिन के बारे में आपने जरूर सना होगा तो आज हम बात करेंगे कि वेंटिलेटर मशिन क्या होता है और इसका इस्तमाल क्यों किया जाता है अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबाए और All पर क्लिक करें ताकि आने वाले नए विडि़िस आप रोजान देख सकेंगे देखे वेंटी लेटर को ब्रीधिंग मशिन या रेस्पिरेटर या मेकेनिकल वेंटी लेटर भी कहा जाता है यह अस्पताल में सबसे जरूरी मशिनों में से एक होती है और वेंटी लेटर ज्यादा तरह आपको ICU में देखने को मिलेगा जो मरीज खुद सांस नहीं ले पाते है जिनको सांस लेने में तकलिफ है जिन मरीजों को परियाप्त अक्षिएन नहीं मिलता है उनको यह वेंटी लेटर मशिन सांस लेने में मदद करता है यानि यह मशिन क्रत्रीम ऑक्षिजन का सप्लाई करता है इसके लिए मरीज के मुँ नाक या गले में एक छोटा सा छेद करके एक ट्यूब श्वास नले में डाली जाती है और जिसके जरे यह मशिन फेपड़ में अक्षिजन भीजती है और शेरिल से करबन डाक्षेड बाहर निकालती है जिन मरीजों को फेपड की बिमारी है यानि फेपड में कोई संक्रमन है सूजन है फेपड में लिक्विड भारा है निमोनिया है तो वेंटिलेटर के जोरत पड़ती है साथी सांसलेले में तकलीप है, दिल के कोई भीमारी है, साथी मरीज अगर बेसुद होता है तो उस वक्त ventilator की जोरत पड़ती है, क्योंकि मरीज खुद से सांस नहीं ले सकते है या उनको सांसलेले में दिक्कत हो सकती है इसी के अलावा अन्य कोई शोसन संस्ता से सम्मधित परिशाने के वक्त भी वेंटिलेटर का इस्तमाल किया जाता है साथ ये सर्जिर के दोरान मरीज को जनरल इनेस्टेश्या दिया जाता है मतलब ओपरेशन से पहले मरीज के समविदना को सुन किया जाता है तो उस वक्त भी ventilator का इस्तमाल किया जाता है ventilator machine के बीचे की तरब दो pipes लगे होती है जिनमें से एक pipe में oxygen cylinder लगा रहता है और दूसरे pipe से fresh हवा ventilator के अंदर आती है ventilator में mixer या compressor और कुछ sensor लगे होते है जो oxygen और हवा को एक निशित अनुपात में mix करते है और मरीज को जुरत के अनुशार नियंतित oxygen का supply किया जाता है ventilator के मुख के दो प्रकार होते है पहला है negative pressure ventilator इस ventilator को रोगी के च्छाती पर लगा जाता है इसमें दबाव के कारण च्छाती उठती है और फैलती है और इसे तरह से oxygen का supply किया जाता है और दुसरा प्रकार है positive pressure ventilator इसमें मरीज के नाक मुँ या गले में छोटा सा छेत करके pipe के दोरा pressure दे कर oxygen का supply दिया जाता है जान्दा दर मरीजों को इस प्रकार के ventilator का इस्तमाल किया जाता है ventilator के स्तर के नुसार इसकी कीमत 5 लाग से 12 लाग रुपय तक हो सकती है अस्पताल के प्रकार के आदार पर मुरीजों को ventilator पर रखने का प्रति दिन खर्चा 4000 से 10,000 के बीच हो सकता है तो मैं उम्मिद करता हूँ कि यह ग्यान वर्ति बीड़ी आपको जरू पसंदा होगा तो चलिए मिल देने वीडियो में तब तक के लिए जेहन